अनियमित दिनचर्या और गलत खान पान के कारण कब्ज की समस्या होना आम बात है। पानी कम पीने की वजह भी कब्ज होने का प्रमुख कारण है। भोजन के बाद बैठे रहने और रात के खाने के बाद सीधे सो जाने जैसी आदतों से भी कब्ज होना स्वाभाविक सी बात है। अगर आप भी कब्ज की समस्या से परेशान हैं तो कब्ज को ठीक करने के लिए हमारी वीडियो में कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन्हें फॉलो करके आप कब्ज जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कब्ज को दूर करने की कुछ आदतें। नंबर वन, भरपूर पानी पिएं। कब्ज की समस्या से बचने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिएं। साथ ही अगर आप मॉर्निंग में गर्म पानी के साथ उसमें थोड़ा नींबू प्लस काला नमक मिलाकर पीते हैं तो आपको बहुत जल्दी लाभ मिलेगा। नंबर टू, फाइबर युक्त भोजन करें। कब्ज की शिकायत दूर रहे इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने भोजन में फाइबर युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन अधिक से अधिक करें। इसके लिए आप ओट्स, हरी सब्जियां, दलिया, पोहा, दालें आदि अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। नंबर थ्री, पपीते का सेवन। कब्ज के रोगियों को अधिक मात्रा में पपीते का सेवन करना चाहिए। इससे पेट जल्दी साफ होता है। साथ ही पपीता गर्म तासीर होने के कारण आसानी से पच जाता है और आंतों में मल को कठोर नहीं होने देता। नंबर फोर, नियमित एक्सरसाइज। कब्ज से बचने के लिए नियमित रूप से व्यायाम, योगा करना बेहद फायदेमंद होता है। इसके अलावा आप रात के खाने के बाद 30 मिनट की वॉक ज़रूर करें। साथ ही रात को डिनर सूरज ढलने से पहले कर लें तो भी कब्ज की समस्या में बेहद लाभ मिलेगा। तो आइए वीडियो को एक बार समराइज़ करते हैं। जैसे कब्ज से निजात पाने के लिए नंबर वन, भरपूर पानी पिएं। नंबर टू, फाइबर युक्त भोजन लें। नंबर थ्री, पपीते का सेवन ज़रूर करें। नंबर फोर, नियमित व्यायाम करें। फिलहाल हमारी वीडियो में इतना ही। न्यू अपडेट्स के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही कमेंट करके बताइए कि हम हमारी वीडियो।